Hello students, very good morning to all of you. Welcome to Civilstap. Civilstap के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है रोहित और आज का हमारा daily current affairs का शो, जिसके अंदर हम आज के daily current affairs को करेंगे डिस्कस। सो जितने भी स्टूडेंट्स यहाँ पे जुड़ चुके हैं सबको गुड मॉर्निंग एंड नमस्कार, राम राम। एंड प्लीज़ एक बार कंफर्म कर दीजिएगा कि मेरी आवाज़ आप लोगों तक प्रॉपर आ रही है, स्क्रीन आप लोगों को प्रॉपर विजिबल है। Current affairs की क्लास को हम आगे बढ़ाएंगे, डिस्कस करेंगे हमारे आज के इंपॉर्टेंट current affairs को। सो, जितने भी स्टूडेंट्स जुड़े हैं प्लीज एक बार कंफर्म कर दीजिएगा, फिर हम आगे बढ़ेंगे। Current affairs आप सब जानते हैं कि हमारे एग्जाम के अंदर बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, इसी के लिए हम current affairs को डेली बेसिस पे ऊपर डिस्कस करते हैं। आइए देखते हैं current affairs क्या कहते हैं। Current affairs की तरफ बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट चीजें जो मैं आपको बता देता हूँ। सिविल स्टाफ आपके लिए क्लासेस लेके आ रहा है, that is for the H P T G T, H P P G T, D T plus B T G T. जो भी स्टूडेंट इंटरेस्टेड हैं आप हमारे एप्लीकेशन को इंस्टॉल करके डेमो लेक्चर्स को अवश्य देखें और किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे। इस कोर्सेज के फीचर्स के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी मैं आप लोगों को दे देता हूं। यहां पर आपको कभी भी ऐसा लगे कि मुझसे पढ़ाई नहीं हो रही है, मुझे किसी गाइडेंस की जरूरत है, मुझे किसी व्यक्ति की जरूरत है जो मुझे समझाए, तो आपको हमेशा यहाँ पर द्वार खुले हुए मिलेंगे। आपको पर्सनलाइज्ड मेंटोरशिप यहाँ पर प्रोवाइड की जाती है। इसके साथ साथ लाइव ऑनलाइन लेक्चर्स या recorded lectures, different different courses different different mode में अवेलेबल है। इसके साथ साथ study material, soft copy, hard copy and mock test. इसके साथ साथ हम यहाँ पर बात करेंगे मैगजीन की और इसी के साथ साथ वीकेंड जो है इस पे डाउट सेशंस आप सभी के लिए अरेंज किए जाते हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे स्टूडेंट्स और स्टार्ट करेंगे आज के हमारे current affairs को। और पहला करंट अफेयर हमारी स्क्रीन के ऊपर आता है और पहला करंट अफेयर दोस्तों क्या कहता है? First current affair is all about the Vayu Shakti 2024। पहला करंट अफेयर क्या कहता है? हम एक एक्सरसाइज की बात करते हैं, भारतीय वायुसेना की एक्सरसाइज जिसका नाम है वायु शक्ति 2024। इस वायु शक्ति 2024 को भारतवर्ष के अंदर जैसलमेर राजस्थान में ऑब्जर्व किया जा रहा है। जिस तरह से आप हमारे बेसिकली उड़ान देख पा रहे हैं, जिस तरह से आप हमारे यानों को देख पा रहे हैं, तो एक्सरसाइज इंडियन एयरफोर्स के द्वारा एक्सरसाइज ये कंडक्ट की जा रही है। सो इंडियन एयरफोर्स जो है ये हर साल इस एक्सरसाइज को कंडक्ट करता है। बेसिकली हर साल नहीं मैं कहूंगा, बेसिकली टाइम टू टाइम, क्योंकि लास्ट 2019 में ऑब्जर्व किया गया था। लास्ट 2019 में ऑब्जर्व किया गया था वायु शक्ति कहां पर? पोखरन एयर रेंज में जैसलमेर राजस्थान के अंदर इसको ऑब्जर्व किया जा रहा है। क्लियर? किसी को कोई सवाल, किसी को कोई डाउट, किसी को कंफ्यूजन आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। ये भारतीय वायुसेना का एक सैन्य अभ्यास है जो कि भारतीय वायुसेना जैसलमेर में करने जा रही है।
चलिए अगले सवाल की तरफ बढ़ते हैं, अगले Current Affairs की तरफ बढ़ते हैं। अगला Current Affairs बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण, देखते हैं क्या कहता है। अगला Current Affairs बात करता है समान नागरिक संहिता यानी कि यूनिफॉर्म सिविल कोड की। आप सब जानते हैं कि भारतवर्ष के अंदर यूनिफॉर्म सिविल कोड की चर्चा बहुत लंबे समय से चल रही है। सबसे पहले बहुत सारे स्टूडेंट्स के लिए मैं बता दूं कि यूनिफॉर्म सिविल कोड होता क्या है। देखिए, भारत में अलग-अलग कम्युनिटीज के लोग रहते हैं, कोई हिंदू है, कोई मुसलमान है, कोई सिख है, कोई ईसाई है, कोई क्रिश्चियन है। बेसिकली अलग अलग-अलग कम्युनिटीज भारतवर्ष में बसी हुई हैं। अब भारतवर्ष के अंदर ये जो हमारी कम्युनिटीज है, इन सब के लिए बहुत सारे मैटर्स ऐसे हैं जिनको लेकर कानून भी अलग-अलग बने हुए हैं। जैसे मान लो आपके यहाँ पे शादी हो रही है, आपके यहाँ पे ब्याह हो रहा है, शादी हो रही है, मैरिज हो रही है किसी की। अब हिंदुओं में जो शादी है वो हिंदू मैरिज एक्ट के अकॉर्डिंगली होती है, जब आप रजिस्टर करवाते हो शादी को। सिख में, सिखों में शादी आनंद मैरिज एक्ट के तहत होती है, जिसको हम सिख मैरिज एक्ट भी कहते हैं। मुसलमानों में ब्याह जो है, शादी जो है, मैरिज जो है, ये शरिया लॉ के अकॉर्डिंगली होती है। सो अलग-अलग लॉ जो है भारतवर्ष के अंदर बने हुए हैं मैरिजेस को लेकर, रजिस्ट्रेशन को लेकर, और उसी तरह से डाइवोर्स को लेकर भी अलग-अलग रूल्स है। जैसे मुसलमानों में आप देखते हैं कि आ, शादियों के ऊपर कोई बंदिश नहीं होती है, ठीक है, मल्टीपल मैरिजेज अलाउड कर देते हैं। और हिंदू मैरिज एक्ट क्या कहता है, हिंदू मैरिज एक्ट में क्या होता है कि आप एक ही शादी कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि आप एक शादी कर सकते हो, हिंदू मैरिज एक्ट कहता है कि आप एक पत्नी के होते हुए दूसरी पत्नी नहीं लेके आ सकते, लेके भी आ सकते हो, फर्स्ट वाइफ का कंसेंट होना चाहिए, ठीक है। सो ये कानून अलग-अलग बने हुए हैं भारतवर्ष के अंदर। सो भारत देश की सरकार क्या कहती है, एक तरफ हम बात सेकुलरिज्म की करते हैं, सेकुलरिज्म मतलब धर्मनिरपेक्षता की बात करते हैं। तो धर्मनिरपेक्षता की अगर बात करते हैं तो समान नागरिक एक तरह से सबको ट्रीट किया जाता है। अगर हम बात करते हैं एकता की, यूनिटी की, और इसके साथ साथ इक्वलिटी की मेनली हम बात करते हैं, तो इक्वलिटी तो ये भी होनी चाहिए कि सबके लिए एक जैसा कानून होना चाहिए, सबके लिए एक जैसा लॉ होना चाहिए, या तो कि सबके लिए बेसिकली लॉ एक जैसा बनाओ। तो सेकुलरिज्म की यहां पर हम बात करते हैं तो वहां डिफरेंट डिफरेंट लॉज नहीं हो सकते। तो इसीलिए यूनिफॉर्म सिविल कोड कहता है one nation one law, one law, एक जैसा कानून सबके लिए, सब नागरिकों के लिए एक जैसा कानून। ये जो वन नेशन वन लॉ के चलते हुए समान नागरिक संहिता है, यूनिफॉर्म सिविल कोड, इसको भारतीय संविधान के आर्टिकल 44 के अंदर दिया गया है। अब आर्टिकल 44 में यूनिफॉर्म सिविल कोड आता है और ये डीपीएसपी का हिस्सा है, यानी कि directive principles of state policies, राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों में इसको हम काउंट करते हैं। अब राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों में है, इसीलिए that is not enforceable in the court of law, यानी कि अगर इसकी खानापूर्ति नहीं होती है तो आप अदालत का दरवाजा नहीं खटखटा सकते। सो, इसीलिए बट हमारी जो करंट गवर्नमेंट है, इन्होंने पहले भी बोला था, हमारे जो गृह मंत्री है वो कई बार बोल चुके हैं कि भारतवर्ष में जिन जिन राज्यों में उनकी सरकार है हम लेकर आएंगे, हम पूरी कोशिश करेंगे समान नागरिक संहिता आए। अब भारतवर्ष में अगर मैं बात करूं, उत्तराखंड की सरकार जो है ये काफी समय से कोशिश कर रही है कि उत्तराखंड के अंदर हम यूनिफॉर्म सिविल कोड लेके आए, और उत्तराखंड के अंदर यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेके आने के लिए इन्होंने एक कमेटी बैठाई थी और इस कमेटी की अध्यक्षता थी, अध्यक्ष थी Justice Ranjana Prakash Desai, justice Ranjana Prakash Desai supreme court की जज। तो जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई कमेटी ने अब अपनी फाइनल रिपोर्ट जो है वो सबमिट कर दी है किसको? उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर को। ये हैं उत्तराखंड के चीफ मिनिस्टर साहब धामी साहब। अब इन्होंने बोला है कि ये 5 फरवरी को, फिफ्थ ऑफ फरवरी को इसको लेकर, यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर अपनी विधानसभा के अंदर चर्चा करेंगे। हो सकता है बिल भी ले आए। सो यूनिफॉर्म सिविल कोड में किसी को कोई सवाल, किसी को कोई डाउट? हाँ, अगली चीज, गोवा भारत का पहला ऐसा राज्य है यहां पर यूनिफॉर्म सिविल कोड एप्लीकेबल है, चलता है गोवा में। गोवा में अब ऐसा नहीं है कि भारत सरकार ने गोवा में यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू किया, यूनिफॉर्म सिविल कोड को लागू किया गया गोवा के अंदर पोर्टुगीज के द्वारा, पुर्तगालियों के द्वारा। गोवा को हमने पुर्तगालियों से एक्वायर किया, तो गोवा में पुर्तगालियों ने चला रखा था यूनिफॉर्म सिविल कोड और वही आज भी चल रहा है, वही आज भी चल रहा है। किसी भी स्टूडेंट को कहीं पे यूनिफॉर्म सिविल कोड को लेकर कोई सवाल रहा है तो आप मन में अगर कुछ क्वेश्चन आ रहे हैं तो आप पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन के अंदर, ठीक है, कोई ऑब्जेक्शन नहीं है। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड की कमेटी जो है इसने अपना रिपोर्ट जो है, ड्राफ्ट रिपोर्ट जो है उत्तराखंड की सरकार को सौंप दिया, समान नागरिक संहिता वाली कमेटी। और इस कमेटी की अध्यक्षता जैसे कि मैंने अभी बताया जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई, जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई उत्तराखंड के मुख्यमंत्री हैं पुष्कर सिंह धामी, पुष्कर सिंह धामी। और मुख्यमंत्री ने यह भी बोला कि इसकी गवर्नमेंट जो है एक बिल जो है 5 फरवरी को असेंबली के अंदर यानी कि विधानसभा के अंदर लेके आएगी। अब देखते हैं क्या आता है 5 फरवरी को, that is in Uttarakhand विधानसभा। कोई सवाल आपके मन में है तो आप पूछ सकते हैं। क्लास अगर आपको अच्छी लग रही है तो लाइक वाला बटन दबा दिया करो। आगे बढ़ रहा हूं अगले Current Affairs की तरफ। अगला Current Affairs क्या कहता है? अगला Current Affairs एक राज्य के अंदर डीजीपी की नियुक्ति की बात करता है। यह है संजय कुंडू। संजय कुंडू को हिमाचल प्रदेश के अंदर डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस के तौर पर अपॉइंट कर दिया गया है। हालांकि ये पहले भी इसी पोस्ट पर थे, बट एक हाई प्रोफाइल मर्डर, एक high high profile criminal case के चलते हुए हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट ने आदेश दिया था कि संजय कुंडू जी को बेसिकली किसी और पोस्ट पर बिठाया जाए। तो गवर्नमेंट ने इनको पहले ट्रांसफर कर दिया था आयुष डिपार्टमेंट के अंदर, बट सुप्रीम कोर्ट से आदेश आता है तो इनकी जो पोस्ट है इनको वापस दी जाती है। संजय कुंडू, इनको री इंस्टॉल किया जाता है as a Himachal Pradesh director general of police. Sanjay Kundu, ध्यान रखिएगा, नाम बहुत महत्वपूर्ण है। आगे बढ़ेंगे अगले Current Affairs की तरफ। अगला Current Affairs देखते हैं क्या कहता है। हिमाचल प्रदेश की सरकार कहती है कि हम 34,490 करोड़ रुपए खर्च करेंगे हिमाचल प्रदेश के अंदर एग्रीकल्चर और अलाइड सेक्टर के अंदर व्यवस्था को ठीक करने के लिए, तेजी लेके आने के लिए, जिसके अंदर कुछ मल्टीपल टारगेट्स रखे गए हैं। जैसे कि हिमाचल प्रदेश पहला राज्य है भारतवर्ष का जो कि अपने पब्लिक ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स को इलेक्ट्रिक व्हीकल से रिप्लेस करेगा पूरी तरह से, जिसके चलते हुए 3000 डीजल बसेस जो है हिमाचल रोडवेज की, इनको इलेक्ट्रिक बसेस से बदला जाएगा, एक फेस्ड मैनर के अंदर एक तरीके के थोड़ी थोड़ी बसेस करके बदला जाएगा। इसके चलते हुए 680 करोड़ रुपए Rajiv Gandhi self employment startup scheme के तहत भी दिए गए। 50% सब्सिडी जो है वो ई टैक्सीज को परचेज करने के लिए दी जाएगी। इसके साथ साथ राज्य की सरकार एक 32 मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट भी लगा रही है पेखुबेला एरिया में, ऊना डिस्ट्रिक्ट के अंदर, ऊना डिस्ट्रिक्ट के अंदर। सो ये काफी महत्वपूर्ण है। उसके बाद एनजीटी, अब ये एनजीटी क्या है दोस्तों? ये है national green tribunal, national green tribunal. अब ये नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल क्या होता है, सबसे पहली बात तो यही समझ लीजिएगा। देखिए ट्रिब्यूनल होते हैं एक्स्ट्रा जुडिशियल बॉडीज या फिर मैं कहूँगा क्वासी जुडिशियल बॉडीज। भारतवर्ष में न्यायालय हैं, सुप्रीम कोर्ट है, हाई कोर्ट है, डिस्ट्रिक्ट कोर्ट्स है, बट कुछ स्पेसिफिक टास्क, टास्क होते हैं। अब सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट्स में तो केसेस भरे रहते हैं, बट कुछ स्पेशल टास्क के लिए उन्होंने बोला चलो अलग से कुछ बॉडीज बना देते हैं। तो फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जब भारतीय संविधान में हुआ था, फोर्टी सेकेंड संवैधानिक संशोधन जो है 1976 में हुआ था जब इमरजेंसी का दौर था, और ये संशोधन ना बहुत सारे चेंजेस लेके आया था, इसीलिए संशोधन को हम मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी कहते हैं, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन भी इसको बोला जाता है। और इसके तहत ट्रिब्यूनल्स को ऐड किया गया था भारतीय संविधान के अंदर, ट्रिब्यूनल्स को ऐड किया गया था। अब ट्रिब्यूनल्स को ऐड किया गया, ठीक है, और इसके लिए दो आर्टिकल आते हैं, आर्टिकल 323 ए और आर्टिकल 323 बी। आर्टिकल 323 ए कहता है दोस्तों ट्रिब्यूनल बनाए जाएँ एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पसेस के लिए। एडमिनिस्ट्रेटिव पर्पसेस भारत सरकार के जो कर्मचारी हैं उनके जो मुद्दे हैं उनके लिए। उसके बाद आर्टिकल 323 बी कहता है ट्रिब्यूनल फॉर अदर मैटर, कुछ अन्य मुद्दों के लिए भी ट्रिब्यूनल बनाया जाए। तो भारतीय संविधान के आर्टिकल 323 बी के तहत अन्य मुद्दों के लिए ट्रिब्यूनल, अन्य मुद्दा क्या है? पर्यावरण, एनवायरमेंट। तो एनवायरमेंट के लिए एक बॉडी बनती है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल। ये एनवायरमेंट से जुड़े हुए केसेस को लड़ता इसके अंदर हैंडल किए जाते हैं। इसकी स्थापना 2010 में की गई थी through a act, national green tribunal act of 2010 इसको बनाया गया। जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव, जस्टिस प्रकाश श्रीवास्तव ये इसके एग्जीक्यूटिव चेयरपर्सन है एट प्रेजेंट, ये बात ध्यान रखना। अब नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने क्या बोला, एक कमेटी बनाओ, किसके लिए? कसौली साइट को रिव्यू करने के लिए। देखो कसौली में ना एक कंपनी है, एक इंडस्ट्री है, वो क्या करती है अपना वेस्ट जो है वहाँ पर कसौली के अंदर एक, एक लेक है, ठीक है, कुंड है एक, that is Kasauli कुंड। तो कसौली कुंड में अपना बेसिकली सारा का सारा जो वेस्ट मटेरियल है वो डाल देती है, पॉल्यूशन क्रिएट हो रहा है भाई। तो नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल बीच में आया, उसने ये जो कंपनी है मोहन मीकन प्राइवेट लिमिटेड, इसको आदेश दिया कि तुम्हारे ऊपर इंक्वायरी बिठाई जाएगी। इंक्वायरी के चलते हुए एक कमेटी का गठन नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के द्वारा किया गया है। ये कमेटी अब अपनी रिपोर्ट बनाएगी, पूरे का पूरा रिव्यू करने के बाद, और एनजीटी को सौंपेगी कि क्या यहाँ पर वाकई में ये कंपनी अपना वेस्ट मटेरियल कसौली कुंड में डाल रही है, क्या वाकई में इसने एनवायरमेंट को पॉल्यूट किया है। अगर ऐसा हुआ तो इसके खिलाफ लिया जाएगा एक्शन, इसको लगेगी भारी पेनल्टी। सो ये बात आपने ध्यान में रखनी है स्टूडेंट्स।
क्लियर? किसी को कोई सवाल, कोई डाउट? चलिए आगे बढ़ेंगे स्टूडेंट्स अगले करंट अफेयर की तरफ। अगला करंट अफेयर क्या कहता है? कल्पना चावला, पहली भारतीय पहली भारतीय महिला अंतरिक्ष में जाने वाली। सो, पहली चीज तो आप लोगों को ये क्लियर कर देता हूं कि कल्पना चावला जी की अभी डेथ एनिवर्सरी थी, इनका मृत्यु दिवस था अभी फर्स्ट ऑफ फरवरी को, एक फरवरी को 2003 में बेसिकली इनका जो प्लेन था वो क्रैश हुआ था। सो, और दूसरी चीज ये ध्यान रखना कि ये भारत की तरफ से ये पहली भारतीय है, पहली भारतीय महिला है अंतरिक्ष में जाने वाली, बट ये भारत की तरफ से मिशन पे नहीं गई थी, ये अमेरिका की तरफ से मिशन पे गई थी। ठीक है, ये बात आपने ध्यान रखना है। कल्पना चावला जी, इनकी डेथ एनिवर्सरी, इनका जन्म हरियाणा में हुआ था, 17 मार्च उन्नीस सौ बासठ को इनका जन्म करनाल हरियाणा में होता है। पैक चंडीगढ़ में पढ़ती है उन्नीस सौ बयासी में एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग, उसके बाद मास्टर डिग्री के लिए चली जाती है यूएसए। 1988 में ये नासा को ज्वाइन करती हैं, नासा को ज्वाइन करती हैं। उसके बाद उन्नीस सौ सतानवे में पहली बार इनको भेजा जाता है अंतरिक्ष में। उसके बाद इनको दोबारा फिर से भेजा जाता है 2003 में अंतरिक्ष में। और 2003 में जब ये अंतरिक्ष में गई थी, मिशन कंप्लीट होने के बाद वापस आते आते जब ये पृथ्वी की तरफ बहुत तेजी से बढ़ रहे थे और बिल्कुल पास थे पृथ्वी के, ठीक है, सो इनका जो जहाज था वो क्रैश हो गया, बेसिकली जो यान था वो क्रैश हो गया, इनके साथियों के साथ इनकी मृत्यु हो जाती है फर्स्ट ऑफ फरवरी 2003 को। सो ये पहली भारतीय महिला थी अंतरिक्ष में जाने वाली, बट ये भारत की तरफ से मिशन पे नहीं गई थी, ये बात ध्यान रखना। चलिए आगे बढ़ेंगे स्टूडेंट्स अगले करंट अफेयर की तरफ। अगला करंट अफेयर क्या कहता है देखते हैं। अगला करंट अफेयर बात करता है ट्राई। ये ट्राई क्या होता है? Telecom regulatory authority of India. जी हाँ, आपके पास मोबाइल फोन है जिसके थ्रू आज आप ये क्लास देख पा रहे हैं। मोबाइल फोन में एक सिम है, नेटवर्क चल रहा है, नेटवर्क चल रहा है, ठीक है, चाहे वो एयरटेल है, चाहे वो जियो है, चाहे वो वोडाफोन है, चाहे वो आइडिया है, चाहे वो टाटा है, कोई भी है, चाहे वो बीएसएनएल है, कोई भी है, जितनी भी ये टेलीकॉम ऑपरेटर्स है, इन सबके, इन सबको कौन रेगुलेट करता है, इन सबको कौन इनका चलन करता है, इनको किससे लाइसेंस लेना पड़ता है, वो बॉडी है TRAI, telecom regulatory authority of India. यानी कि इन सबके पिताजी ये है, telecom regulatory authority of India. So telecom regulatory authority of India के नए चेयरपर्सन, अध्यक्ष अपॉइंट किए गए हैं, इनका नाम है अनिल कुमार लाहोती। इनका नाम है अनिल कुमार लाहोती, इनको नियुक्त किया गया है chairperson of telecom regulatory authority of India. तीन साल के लिए इनको अपॉइंट किया गया है, या फिर जब तक इनकी आयु पैंसठ वर्ष की नहीं हो जाती तब तक इनको अपॉइंट किया गया है, जो भी पहले हो जाएगा तब तक ये कार्य करेंगे। Telecom regulatory authority of India को उन्नीस सौ सत्तानवे में बनाया गया था, एक स्टैट्यूटरी बॉडी है क्योंकि इसके लिए एक्ट पास किया गया था। भारत देश के अंदर जितना भी टेलीकम्युनिकेशन वर्क करता है, यानी कि नेटवर्क कंपनीज वर्क करती हैं, इनके लिए बिडिंग, इनके लिए लाइसेंस, ये सब ट्राई वर्क करता है, ये सब ट्राई करता है। ट्राई के अंदर एक चेयरपर्सन होते हैं, दो, दो पार्ट टाइम मेंबर, दो होल टाइम मेंबर, ठीक है, ये वर्क करते हैं। और ट्राई जो सुझाव देता है ना, केंद्र सरकार के ऊपर बाध्य नहीं होते, केंद्र सरकार की मर्जी है, मानना है मानो, नहीं मानना ना मानो।
यह है telecom regulatory authority of India. आइए अगला Current Affairs आपकी स्क्रीन पर आ रहा है दोस्तों। अब अगला Current Affairs क्या कहता है? अगला Current Affairs बात करता है एक स्कीम की। ये स्कीम है, ये जो शख्स आप देख पा रहे हो चित्र के अंदर, अगर आपने इनको पहले भी देखा और आप जानते हैं ये कौन है तो आप बता सकते हैं क्यों ये शख्स कौन है। इनका नाम है एम के स्टालिन। इनका नाम है एम के स्टालिन। और क्या आप जानते हैं एम के स्टालिन कौन है? एम के स्टालिन है तमिलनाडु राज्य के मुख्यमंत्री, तमिलनाडु के मुख्यमंत्री। तो तमिलनाडु के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने एक स्कीम लॉन्च करी है। इस स्कीम का नाम है उंगलाय थैडी उंगल उरिल स्कीम। अब ये स्कीम क्या करेगी? बेसिकली तमिलनाडु की सरकार के द्वारा जो भी सर्विसेज अपने सिटीजन्स को प्रोवाइड की जाती हैं, जो भी स्कीम्स अपने सिटीजन्स को प्रोवाइड की जाती हैं, उनका करंट स्टेटस क्या है, क्या वो लोगों तक पहुंच पा रही है, क्या सर्विसेज लोगों तक पहुंच पा रही है, तो इन सबको रिव्यू करने के लिए इन्होंने यहां पर इस स्कीम को शुरू किया। इस स्कीम के तहत डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर जो होंगे, ठीक है, कलेक्टर और सीनियर डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑफिशियल्स होंगे, कलेक्टर्स और सीनियर डिस्ट्रिक्ट लेवल ऑफिशियल्स जो होंगे, ये महीने में एक दिन, बुधवार का दिन होगा, महीने में बुधवार के दिन, फोर्थ बुधवार जो होगा, चौथा बुधवार जो होगा, ठीक है, 24 घंटे कार्य करेंगे, सुबह 9 बजे से लेके अगले दिन सुबह 9 बजे तक। ये अपने बेसिकली एक तालुकास में जाएंगे, वहां पर जाके सारी इंस्पेक्शंस करेंगे, क्या सब कुछ ओके है, रिपोर्ट बनाकर लाएंगे, क्या लोगों तक सर्विसेज पहुंच रही है। क्योंकि ऐसा ही होता है, ऊपर से बहुत कुछ निकल कर आता है, अंदर जाकर लोगों तक कुछ नहीं पहुंचता, ग्राउंड लेवल तक चीजें नहीं पहुंच पाती। तो ग्राउंड लेवल तक सर्विसेज पहुंचाना ही तो मेन कार्य है। बेसिकली जिनके लिए दिया गया उन्हीं तक नहीं पहुंचा तो फायदा क्या हुआ स्कीम का, इनिशिएटिव का। तो ये एक मेन मकसद यहां पर होना चाहिए। तो तमिलनाडु की सरकार ने ऐसा इनिशिएटिव लॉन्च कर दिया। चलिए आगे बात करेंगे दोस्तों ब्रिक्स की। BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa. BRICS एक ग्रुप है, आप सब जानते हैं इसके बारे में। ब्रिक्स पहले ब्रिक हुआ करता था, बाद में एस ऐड किया गया, एस मतलब साउथ अफ्रीका ऐड हुआ 2010 में, और अभी इसमें कुछ और कंट्रीज भी ज्वाइन कर रहे हैं, यानी कि 5 देश और ज्वाइन कर रहे हैं, 5 देश और इसके मेंबर बन रहे हैं। सो मेन बात यह है कि ये 5 देश कौन-कौन से हैं, अगर हम इनके बारे में चर्चा करते हैं तो। तो ब्रिक्स के लिए 5 और member, Saudi Arabia, Iran, Egypt, Ethiopia और यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, ये 5 और फुल टाइम मेंबर्स बन चुके हैं ब्रिक्स के। और एक कंट्री जो और था जो कहता था मैं मेंबर बनूंगा, बट उसने बैकआउट कर दिया, वो देश है अर्जेंटीना। वो देश है अर्जेंटीना। अर्जेंटीना ने बोला कि नहीं, अब वो नहीं करेगा ज्वाइन। सो ये कंट्रीज हमारे पास सामने निकल कर आते हैं। चलिए आप लोगों के लिए क्वेश्चन ऑफ द डे आपकी स्क्रीन पर आने जा रहा है। क्वेश्चन ऑफ द डे को ध्यान से सुनिएगा और देखते हैं कौन इसका आंसर कर पाएगा। क्वेश्चन ऑफ द डे, कान खोल लीजिए, ध्यान से सुनिएगा। Question of the day, BRICS, Brazil, Russia, India, China, South Africa, पहले ब्रिक हुआ करता था, तो आपको सिर्फ यह बताना है कि ब्रिक्स की स्थापना किस वर्ष में हुई, ब्रिक्स की स्थापना किस वर्ष में हुई, ये आपको कमेंट सेक्शन के अंदर बताना है। ये आपका क्वेश्चन ऑफ द डे है। क्वेश्चन ऑफ द डे के बारे में आप जानते हैं कि इसका आंसर आप लोगों को क्लास के बाद कमेंट सेक्शन के अंदर करना होता है। तो कमेंट सेक्शन में देखेंगे आज कौन-कौन उत्तर करता है, और मैं सोमवार को आपको क्लास के अंदर दिखाऊंगा कि कौन-कौन से बच्चों ने आंसर किया था। ठीक है, ब्रिक्स के बारे में सबने आंसर करना है कि इसका फॉर्मेशन जो है किस वर्ष के अंदर हुआ था, ये आप लोगों ने बताना है। और अन्य बात एक और ध्यान रखिएगा, यहां पर क्लास जो है वो मंडे से लेकर सैटरडे तक होती है सुबह ग्यारह बजे। चलिए सो देखेंगे सही उत्तर किसका आएगा। चलिए सो ये था आज का हमारा current affairs. अभी बारी कुछ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की है, तो कमर कस लीजिए। अब उत्तर करने का समय आप लोगों का आ चुका है। मैंने जितने उत्तर करने थे कर दिए, अब आप लोग उत्तर करेंगे। देखते हैं कौन-कौन सही उत्तर कर पाएगा। तो सबसे पहले तो जितने भी क्लास देख रहे हो ना, लाइक वाला बटन ठोक दो। वो कहते हैं ना, सिद्धू जी कहते थे ठोको ताली, आप लोग भी ठोक दो बटन जल्दी से, जल्दी से। सो जल्दी से MCQs, multiple choice questions, paper में सवाल आएंगे, किस तरह से आएंगे। आइए देवी और सज्जनों, पहला सवाल आपकी स्क्रीन पर आने जा रहा है जो कि आ चुका है, उत्तर कीजिए पहले सवाल का। हाँ जी, उंगलाय थेड़ी उंगल उरिल scheme, delivery of various services, basically राज्य के अंदर जो सेवाएं हैं उनको लोगों तक पहुंचाने के लिए किस राज्य के द्वारा शुरू की गई? जल्दी से बताना है सभी ने। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया आंसर आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। दिस इज तमिलनाडु, यह है तमिलनाडु। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर आ चुका है, इनमें से कौन सा देश कहता है कि अब वो ब्रिक्स को ज्वाइन नहीं करेगा? इनमें से कौन सा देश ये कहता है कि अब वो ब्रिक्स ज्वाइन नहीं कर <coughs> बताएं जल्दी से। इजिप्ट भी कर रहा है, यूएई भी कर रहा है, ईरान भी कर रहा है, अर्जेंटीना बैकआउट कर गया, अर्जेंटीना ने बैकआउट कर दिया। Argentina is now not joining the BRICS. So ये हमारा उत्तर हो गया। अगले सवाल की तरफ बढ़ेंगे, अगला सवाल देखते हैं क्या कहता है। हाँ जी, हिमाचल प्रदेश की गवर्नमेंट कहती है कि हम बत्तीस मेगावाट का सोलर पावर प्रोजेक्ट लगाएंगे किस एरिया के अंदर? The HP state government. Question को कंप्लीट कर रहा हूं मैं। कहां पर लगाया जाएगा बत्तीस मेगावाट कैपेसिटी का सोलर पावर प्रोजेक्ट? ऊना के अंदर, ऊना डिस्ट्रिक्ट में। चलिए अगला सवाल। हाँ जी, हिमाचल प्रदेश के नए डीजीपी कौन बने हैं? नए डीजीपी इनका नाम क्या है? इनका नाम है संजय कुंडू। इनका नाम है संजय कुंडू। चलिए अगला सवाल, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने एक ज्वाइंट कमेटी बनाई है मोहन मीकन प्राइवेट लिमिटेड को वाटर पोल्यूशन के लिए इंस्पेक्ट करने के लिए, और ये कहां पर है? मोहन मीकन प्राइवेट लिमिटेड कहां का केस है ये? नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने जहां पर कमेटी बनाने की बात करी, कौन सा एरिया? कसौली। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर, यूनिफॉर्म सिविल कोड लाने वाली जो कमेटी उत्तराखंड के लिए बनाई गई थी, इस कमेटी के अध्यक्ष का नाम आपको बताना है। उत्तराखंड में समान नागरिक संहिता, समान नागरिक संहिता भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद में है? आर्टिकल 44 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में आता है यूनिफॉर्म सिविल कोड या फिर समान नागरिक संहिता। क्लियर हुआ? सो ये है जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई। चलिए अगला सवाल, भारतवर्ष के अंदर कितनी रमसर साइट्स को हाल ही में इंक्रीज किया गया है? कितनी रमसर साइट हाल ही में बढ़ाई गई है? पहले थी 75, अभी कितनी हो गई 75 से बढ़कर? तो दो तमिलनाडु में ऐड होती है, तीन कर्नाटका में ऐड होती है, तो 80 हो गई। कितनी बढ़ गई? पांच बढ़ गई। कितनी बढ़ गई? पांच बढ़ गई। चलिए अगला सवाल, एक्सरसाइज वायु शक्ति कहां पर ऑब्जर्व की जा रही है, ऑब्जर्व की जाएगी? Where will exercise Vayu Shakti 2024 to be organized by the Indian Air Force? बताएंगे दोस्तों जल्दी से ये कहां पर हो रहा है? तो मैंने बताया ये राजस्थान में हो रहा है। अब राजस्थान का तो एक ही ऑप्शन है ना, जैसलमेर। कहां पर? जैसलमेर के अंदर। चलिए अगला सवाल, झारखंड के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? झारखंड राज्य के नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? झारखंड की राजधानी है रांची। जल्दी से बताएंगे यहां कर नए मुख्यमंत्री कौन बने हैं? हेमंत सोरेन तो पहले थे, इन्होंने रिजाइन किया, जिसकी वजह से इनको ईडी, बेसिकली इनको अब ईडी ने अरेस्ट भी कर लिया है, तो इनकी जगह पर अब बैठे हैं चंपाई सोरेन, चंपाई सोरेन। और हु इज अर्जुन मुंडा? क्या कोई मुझे बताएगा अर्जुन मुंडा कौन है? देखते हैं किसको पता है। अर्जुन मुंडा कौन है? Who is Arjun Munda? ये व्यक्ति कौन है? बहुत बढ़िया, ये भारत देश के ट्राइबल अफेयर्स के मिनिस्टर हैं। चलिए आगे बढ़ेंगे, अगला सवाल, वर्ल्ड वेटलैंड्स डे 2 फरवरी को ऑब्जर्व किया गया, इस बार इसका थीम क्या था? 2024 में इसका थीम क्या था? वर्ल्ड वेटलैंड्स डे का थीम बताना है, जल्दी बताएंगे।
वर्ल्ड वेटलैंड्स डे का थीम आप लोग बताएंगे जल्दी से। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, ये है wetlands and human wellbeing, wetlands and human wellbeing, ये थीम यहां पर हमें देखने को मिलता है 2024 के अंदर। सो स्टूडेंट्स, ये था आज का हमारा current affairs का क्लास प्लस एमसीक्यू सेशन। मैं उम्मीद करता हूं आपको समझ में आया होगा। किसी भी स्टूडेंट को कहीं पे कोई भी सवाल या डाउट रहा हो, you can ask in the comment section. और अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लगी है, लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना नहीं भूलना है। अब ये क्लास सोमवार को होगी सुबह 11 बजे, आप लोगों से फिर से मुलाकात करूंगा। सो मुझे कमेंट सेक्शन में बता दो कि कौन-कौन मुझसे मिलने आएगा सुबह 11 बजे सोमवार को। जल्दी से कमेंट सेक्शन में आंसर कर दीजिए, फटाफट बता दीजिए। और लाइक अभी भी बहुत बच्चों ने नहीं किया है, जल्दी से चलिए। सो बहुत सारे स्टूडेंट्स यहाँ पर कह रहे हैं कि हम आने वाले हैं, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। और दिवाकर जी ने सबकी तरफ से बोल दिया वी ऑल, बहुत बढ़िया। चलिए, तो आप सबसे मुलाकात होगी सोमवार को सुबह 11 बजे। तब तक के लिए अलविदा, धन्यवाद आप सभी का बहुत बहुत यहाँ पर जुड़ने के लिए, और पढ़ते रहिए और सुरक्षित रहिए। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much students, have a good day, thank you.